में हिना शहाब संसद बन रही है सिवान की।
अरे अभी तो देखिए, अभी भी गया है प्रस्ताव राज्यसभा के लिए भी।
हिना शहाब के लिए राज्यसभा के लिए प्रस्ताव गया है।
अब लोग यहाँ से अपना बात को रखे हैं तो उसमें भी जा सकती हैं, यदि उसमें नहीं गई तो लोकसभा कौन रोकता है? सिवान की एक एक जनता, एक एक वहाँ मूड मिजाज बना, दिग्गज लोग, लोकप्रिय जनप्रिय नेता जहाँ बैठा है वहाँ टिकट कटेगा ही ना साहब का। हाँ है ना साहब में क्या कमी है कि उनका टिकट कटेगा? ये तो सब पुपलेड़िया एक दो रखा है लोग।
ओसामा साहब का राजनीतिक करियर सिवान में कहाँ देखते हैं आप? जैसे कि उनको यूथ आइकन मानते हैं जो राजद के कार्यकर्ता हैं या उनको चाहने वाले।
देखिए वो साहब आकर के राजनीति में आ राजनीति को जितना गंदा कर दिया है, आ राजनीति को खिलवाड़ समझ लिया है, मैं उसका बहुत विरोध करता हूं।
अपने बच्चों के सुनहरे भविष्य के लिए आज ही सिवान इंटरनेशनल स्कूल में एडमिशन करवाएं, जहां आपके बच्चों को मिलेगी सभी सुविधाएं। Free admission for play group to nine. Visit today Luan near Karbala Bazar, Barharia, Siwan.
जिस तरह विनोद जायसवाल की एमएलसी चुनाव में जीत दर्ज हुई है, बस तीन चार पांच विधायक थे कांग्रेस के, कांग्रेस के पक्ष में वोट मांग रहे थे, जो दो दो एम, दो विधायक अदर थे, तीन आपके विधायक वोट मांग के जीत दर्ज करा दिए थे। वहीं पे भाजपा की तरफ देखा जा रहा था तो मंत्री से लेकर संतरी तक तमाम लोग लगे हुए थे, या सिवान का कमान मंगल पांडे जी के हाथों में दिया गया था कि वो जीत दर्ज कराएंगे। जिस तरह भाजपा तीन नंबर के पार्टी नीचे उतर के आई है, क्या लगता है आने वाले लोकसभा के चुनाव में जो फतह आप लोग करना चाहते हैं, जीत दर्ज करना चाहते हैं, सिवान के लोकसभा एक बार फिर से राजद के हाथ में देना चाहते हैं, क्या सफल हो पाएंगे आप लोग?
देखिए, आज सिवान के ही नहीं पूरे बिहार की जनता नीतीश कुमार को देखना नहीं चाहती है। उनको पसंद करना तो दूर की बात है, मुख्यमंत्री के कुर्सी पर उनको देखना नहीं चाहती है, जिसका जीता जागता सबूत है कि एक आम लड़का जाकर के उनको थप्पड़ मारता है। इससे अंदाजा लगाइए कि कितना उनके विरोध आक्रोश है जनता में। जिस तरह से सिवान में हमारे पार्टी राजद के प्रत्याशी हम भी लगे थे, हम लोग भी हर कार्यक्रम में थे, विनोद जायसवाल जी का जीत हुआ। जिस तरह से बोचहा में उपचुनाव में राष्ट्रीय जनता दल के विधायक का जीत हुआ एक भारी बहुमत के साथ, उससे ये लगता है कि सिवान ही नहीं पूरे प्रदेश में राजद का झंडा फहरेगा और तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बनेंगे। यही अब हम लोग मान करके अपना मेहनत कर रहे हैं और हम लोग फेसबुकिया मेहनत नहीं करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के तो लोगों को काम है कि वंदे मातरम, भारत माता की जय बोल दिए, लगता है कि सारा समस्या दूर हो गया। बड़ा बड़ा अपराधी लोग उसमें बैठा है, अब पीला वस्त्र पहन लेता है या भगवा बांध लिया, लगता है कि फतेह हो गया, जीत गए हम लोग। और जनता यहाँ महंगाई से तमाम है, बेरोजगारी से लो-, लोग सड़कों पे आ गए हैं। आज देखिए जो ये नींबू जो है, एक रुपया में दो गो मिलता था, आज के डेट में दस रुपया में एक मिल रहा है। ये महंगाई, इस पर कहीं भारतीय जनता पार्टी बोल रही है? ये लोग एक सिर्फ हवा फैला करके और झूठ सच प्रचार करके ये लोग सत्ता में रहना चाहते हैं। इस बात को जनता अब समझ गई है। आने वाले दिन में यहाँ राष्ट्रीय जनता दल का एमपी होगा और अभी हम लोग महागठबंधन के लोग छः सीट जीते हैं यहाँ, आने वाले दिन में आठों जीतेंगे और बिहार में तेजस्वी जी के नेतृत्व में मुख्यमंत्री बनेंगे तेजस्वी जी और सरकार चलेगी ईमानदारी के साथ। कहीं कोई झूठ झूठा और सच्चा दिग्भ्रमित लोग नहीं करेंगे, किसी गांव में तनाव नहीं रहेगा और नहीं शहर में रहेगा।
सोशल मीडिया पे एक माहौल सा बना हुआ है टूना पांडे जी के लेकर कि 2024 में तैयारी कर रहे हैं लोकसभा का, ये क्या सच्चाई है, कुछ बताएंगे आप?
टूना पांडे जी अभी तो राजद में है ही नहीं है, तो लोकसभा का क्या तैयारी करेंगे?
बोला
यहाँ तो यहाँ तो लोकसभा के लोकप्रिय जनप्रिय नेत्री यहाँ है हिना शहाब। इस बार वो चुनाव जीतने जा रही हैं लाखों लाख वोट से, कोई रोकने जा रहा है?
हिना साहब का एक इमोशनल बयान आया था पिछले दिनों को, अगर ऐसा होता रहा तो मैं सिवान छोड़ के चली जाऊंगी, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, अब अब मान लीजिए कि जो व्यक्ति एक महिला अच्छी तरह से सिवान जिले के आम जनता की भावना को समझते हुए जिस तरह से वो मेहनत करती हैं, सिवान के दुख दर्द में शामिल होती हैं, तो अब उनके विरोध, उनके बेटा के विरोध 47 कांड में या कोई बड़ा कांड में कोई नाम जुड़वा देता है तो बहुत तकलीफ की बात है। इसी कारण उनका इमोशनल ये बयान था कि लोग क्या चाहते हैं। हिना साहब तो अपराधी नहीं नु हैं, वो तो एक महिला है, दो बार चुनाव लड़ी हैं, तीन बार लोकसभा। इस बार उनको टिकट, उनका कोई टिकट काट सकता है?
टूना बाबा नहीं कर सकते हैं।
टूना जी पॉलिटिकल व्यक्ति हैं, ये सब फ्रॉड चीटर के क्या बात करते हैं, ये लोग कैसे टिकट काट देगा? जहां और बिहारी चौधरी जैसे महंत अब आ, आ, दिग्गज लोग, लोकप्रिय जनप्रिय नेता जहां बैठा है, वहां टिकट कटेगा हिना साहब का? आ हिना साहब में क्या कमी है कि उनका टिकट कटेगा? ये तो सब पुपलेड़िया एक दूगो रखा है लोग फेसबुक या वो लोग कहीं से डाल देता है। अभी राजद में है टूना पांडे,
राजद में नहीं है, लेकिन दिल्ली से लेकर पटना तक राबड़ी देवी से, कभी लालू यादव से, कभी तेजस्वी यादव से मुलाकात करते हैं।
राबड़ी देवी या लालू जी हमारे पार्टी के नेता हैं, वो एक विचारधारा है, सब टिकटवा उन्हीं के नाम पर जीत जाता है क्या चुनाव? यहाँ व्यक्तिगत भी तो छवि चाहिए, तो वो सिंबल देते हैं। अब उनको ज्ञान नहीं है किसको देना है, <laughs> ऐसे ही लोगों को टिकट देंगे। एक बार हो गया हो गया।
ओसामा साहब का राजनीतिक करियर सिवान में कहाँ देखते हैं आप? जैसे कि उनको यूथ आइकन मानते हैं जो राजद के कार्यकर्ता हैं या उनको चाहने वाले?
देखिए, ओसामा साहब का अभी जो यूथ वाला चल रहा है राजनीति, ठीक चल रहा है उनका, आ, आने वाले दिन में निश्चित रूप से नेता बनेंगे, थोड़ा सा धैर्य रखकर उनको चलना होगा, क्योंकि राजनीति में अभी कुछ पॉलिटिकल चीटर लोग, जो चीटर लोगों की एंट्री हो गई है, इसके कारण उनको थोड़ा धैर्य रखकर चलना होगा। मैं मैं मतलब मुझे लग रहा है इसलिए कि पॉलिटिकल चीटर लोग आज की डेट में बहुत राजनीति में एंट्री हो गई है, इसीलिए हम लोग देख रहे हैं बहुत गंभीर पूर्वक से बयान देते हैं। चार पाँच महीने के बाद आप आए तो हम बयान दिए, क्योंकि कारण है अब टूना पांडे जी जो हैं कि इतना ना गारा गारी शुरू कर देते हैं कि siwan का नाम कलंकित हो गया, राजनीतिक वर्कर का भी नाम कलंकित हुआ। इस तरह का राजनीति नहीं होता है। siwan डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद मौलाना मजरुल हक की धरती है, यहाँ से एक एक कार्यकर्ता अच्छे अच्छे लोग पैदा होते हैं, आत्मनिर्भर है ये। जैसे नरेंद्र मोदी जी कहते हैं आत्मनिर्भर भारत, उनके कहने के और पहले से siwan आत्मनिर्भर है। विदेशों से लोग मेहनत करके पैसा कमाते हैं, अच्छा से अपना रहते हैं। तो मेरा जिला तो आत्मनिर्भर है, लेकिन ऐसे लोग आकर के राजनीति में और राजनीति को जितना गंदा कर दिया है और राजनीति को खिलवाड़ समझ लिया है, मैं उसका बहुत विरोध करता हूं और मुझे उससे काफ़ी तकलीफ होती है। अरे राजनीतिक व्यक्ति बनना है तो बनिए, माननीय श्री अवध बिहारी चौधरी जी हैं, siwan के विधायक हैं, उनके जैसा बनिए।
आने वाला समय में 2024 लोकसभा के चुनाव में हिना शहाब के नेतृत्व में आप लोग मजबूती से लड़ेंगे चुनाव?
बिल्कुल मजबूती से लड़ेंगे और महागठबंधन को यहाँ लाखों लाख वोट से चुनाव जिता करके हिना शहाब को दिल्ली भेजेंगे हम लोग।
यानी आने वाले समय में हिना शहाब संसद बन रही है siwan की।
अरे अभी तो देखिए, अभी भी गया है प्रस्ताव राज्यसभा के लिए भी।
हिना शहाब के लिए राज्यसभा के लिए प्रस्ताव गया है।
अब लोग यहाँ से अपना बात को रखे हैं तो उसमें भी जा सकती हैं, यदि उसमें नहीं गई तो लोकसभा कौन रोकता है। siwan की एक एक जनता एक एक वहाँ मूड मिजाज बना चुकी है कि इनको इस बार भेजना है तो भेजना है।
क्या आप चाहते हैं ऑनलाइन वेबसाइट या सॉफ्टवेयर या फिर मोबाइल एप्लीकेशन बनवाना तो तुरंत संपर्क कीजिए। भारी छूट के साथ बनाया जा रहा है, जैसे school website, college website, shop website, e commerce website, institute website, personal website, online business promotion, news website, billing software या ऑनलाइन कोई भी वेबसाइट का सॉल्यूशन चाहते हैं तो संपर्क करें। मोबाइल नंबर है नौ सात एक आठ नौ दो पाँच सात सात पाँच या व्हाट्सएप करें नौ दो छः आठ सात पाँच एक आठ चार नौ।